चलो बताया जाए, am I audible? Connection is excellent, okay fine. तो उम्मीद करता हूं कि सभी को मैं विजिबल रहूंगा। Let me check my camera first, after then we can start. Okay, तो थोड़ा सा आप लोग को थोड़ा सा ब्रेक पर मुझे कैमरा जाए। हाय खुशी, हाय आयुष, आवाज़ क्लियर है? आवाज़ क्लियर है मेरी? हाय आयुष, बताया जाए एक बार, आवाज़ क्लियर है? ओके ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। ठीक है, अभी तक केवल आयुष और खुशी दो लोग जुड़े हैं, बाकी लोग फटाफट आए, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। ओके ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, समय बर्बाद किए बिना। हम लोग पढ़ क्या रहे थे? हम लोग पढ़ रहे थे एरेनियस कंसेप्ट ऑफ acid. हम लोग क्या पढ़ रहे थे? एरेनि हाय मयंक, हम लोग पढ़ रहे थे एरेनियस कंसेप्ट ऑफ acid, और वहां पर हमने क्या देखा, जो केवल पॉजिटिव स्पीशीज के फॉर्म में H plus ion donate करेगा वो acid कहलाएगा। हाय हर्ष, हाय चिराग। जो केवल OH नेगेटिव आयन डोनेट करेगा in the form of negative charge species वो क्या कहलाएगा? बेस कहलाएगा। और हमने कुछ example देखे थे, यहां पर आपने देखा कि ये H plus तो दे रहा था, लेकिन साथ में इसने Na plus भी दे दिया, और अगर ये साथ में Na plus देगा, सर आप ऐसा पढ़ा रहे हो कि नींद आ रही है। नींद मेरे पढ़ाने से नहीं आ रही चिराग, नींद का समय हो गया, पर चलो कोई बात नहीं, आपकी समस्या का ध्यान रखा जाएगा, आपको थोड़ा सा एनर्जेटिक फील कराएंगे, सुनना कोई बात नहीं, रात का समय, नींद आएगी, इंसान आप भी हो, इंसान हम भी हैं, पर जगेंगे। सुनो चिराग, आप थोड़ा सा वो हो, क्या बोलते हैं, एक टर्म होती है इंग्लिश में बहुत शानदार, जिसको नींद ज़्यादा आती है, वो टर्म मैं भूल गया हूँ अभी, पर आपको बताऊंगा।
<laughs> ठीक है चिराग, चलो आप ऐसा पढ़ा रहे हो कि नींद नहीं आ रही, ठीक है। सुनो सुनो सुनो, चलो टॉपिक पे आ जाए हम। वैभव जोसवाल नहीं आया अभी तक, ठीक है ठीक है, चलो सुनो, अब आ जाए टॉपिक पर। देखो हमने देखा कि NaHCO3 जो था, पेन कहाँ चले गए मेरे, तुम कहाँ गुम हो जाते हो। NaHCO3 ये जो है ये अपने आप में सॉल्ट माना गया। क्या माना गया? सॉल्ट माना गया। सॉल्ट क्यों माना गया? H प्लस तो दे रहा था लेकिन गलती कर दी इसने, साथ में क्या दे दिया? Na प्लस दे दिया। अब गलती करी है, सजा मिलेगी, एसिड नहीं माना जाएगा, सॉल्ट माना गया, तो इसको क्या माना जाएगा? सॉल्ट माना जाएगा। कोई बात नहीं चिराग, चलता है, थोड़ा बीच बीच में मूड लाइट हो जाता है ऐसी चीजों से, ठीक। यानी वैसे यार चिराग मैंने भी वही पढ़ा, ठीक है। जिन जिनको नींद आ रही उन लोगों ने वही वही पढ़ा, इसका मतलब शायद कहीं ना कहीं नींद मुझे भी आ रही हो, कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी। चलो आगे बढ़ें। सुनना बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, बहुत काम की बात हम बोलने जा रहे हैं। आपको पता है हमारे जो कौन थे, एरहीनियस साहब। कौन थे जो हमारे एरहीनियस साहब? इन्होंने क्या कहा भाई, जो क्या दे दे, H प्लस दे दे, कहां पर दे दे, एक्वस सॉल्यूशन में। तो जो एक्वस सॉल्यूशन में H प्लस आयन दे दे, जो क्या दे दे एक्वस सॉल्यूशन में, H प्लस आयन दे दे, उसको क्या कहा जाएगा? उसको कहा जाएगा एसिड। और जो OH निगेटिव आयन दे दे, कहाँ, एक्वस सॉल्यूशन में, उसको क्या कहा जाएगा? उसको कहा जाएगा <clears throat> बेस। थंबनेल चेंज कर देंगे वैभव, अभी समय नहीं मिला चेंज करने का, ठीक है, सुनना ध्यान से। तो एरेनियस ने क्या बोला, H प्लस जो देगा एक्वस सॉल्यूशन में वो एसिड, जो OH नेगेटिव देगा वो बेस। मेरी पानी की बोतल बहुत दूरी पर रखी है, लाऊं तो लाऊं कैसे? चलो आप नोट करो, थोड़ा सा मैं ट्राई मार लेता हूं, अगर मेरा हाथ वहां तक पहुंच जाए। मिल गई फाइनली। चलो हम्म सुनो, पाँव पाँव जाके, हाँ वही क्या माइक निकालना पड़ता है ना उसके लिए प्रियानी। सुनो देखो, एरेनियस साहब मालूम अपनी कही हुई बात में ही फंस गए, जो बात उन्होंने बोली उसी बात में क्या हो गए, वो फंस गए। लोगों ने कहा क्या, लोगों ने कहा आप बोल रहे हैं, सुनना ध्यान से, लोगों ने कहा सुनना ध्यान से, आप बोल रहे हो वो कंपाउंड जो H plus donate करेंगे in their aqueous solution known as acid. Arrhenius ने कहा हाँ वही बोल रहा हूं मैं तो, मैं तो वही बोल रहा हूं इतनी देर से कि जो एक्वस सॉल्यूशन में H plus ion दे दे acid. लोगों ने कहा एक बार वापस सोच लो, एक बार वापस सोच लो, क्या यही बोलना चाह रहे हो या उसमें कुछ ऐड करना चाह रहे हो? एरेनियस ने बोला नहीं, मैं तो यही बोलना चाह रहा हूं, जो H plus दे दे एक्वस में वो acid. लोगों ने कहा ठीक। बोले दसवीं पास करी है? लोगों ने एरेनियस से बोला दसवीं पास करी कि नहीं करी? एरेनियस ने बोला करी तो है, करी मैंने, थोड़े परसेंटेज कम आए थे लेकिन पास तो हूं। उनने बोला ठीक। बोले NCERT पढ़ी थी? एरेनियस ने बोला हाँ पढ़ी थी। बोले उसमें क्या लिखा था? एक प्रश्न था इंटेक्स्ट में, पढ़ा कि नहीं पढ़ा? एरेनियस ने बोला वो भी पढ़ना था क्या, इंटेक्स्ट भी पढ़ना था क्या? मैं तो एग्जाम आइडिया पढ़ ली बस। बोले इंटेक्स्ट में एक क्वेश्चन था, क्या क्वेश्चन था? बोले इसमें प्रश्न था दसवीं क्लास की NCERT में, dry HCl, dry HCl acidic property show नहीं करती है, लेकिन जब वही HCl gas moisture के कांटेक्ट में आती है, आई बात समझ, तब वो क्या शो करती है? एसिडिक प्रॉपर्टी शो करती है। मैं बोला हाँ यार पढ़ा तो था कुछ ऐसा मैंने। बोले फिर फिर ये क्या बोल रहे हो? बोले मैंने कुछ ऐसा, अरे पागल चिराग, उस समय NCERT कहाँ से रहेगी, और ऊपर से NCERT रहेगी भी तो इंडिया थोड़ी पढ़ने आएंगे एरेनियस, जस्ट अ जोक, ठीक है, सुनना ध्यान से, कोई पढ़ने के लिए इंडिया थोड़ी आएंगे एरेनियस, ऐसे ही थोड़ा सा माहौल को लाइट करने के लिए सुनना। तो लोगों ने पूछा, लोगों ने पूछा कि ड्राई HCl गैस जो होती है वो एसिडिक प्रॉपर्टी शो नहीं करती है, लेकिन जो मॉइस्ट होती है वो शो करती है। उन्होंने कहा कि मैं भी तो वही बोल रहा हूं, मैं भी वही बोल रहा हूं। तो बोले क्या जो मॉइस्ट है वो एक्वस है? बोले नहीं, मॉइस्ट एक्वस तो नहीं होती है, मॉइस्ट में तो मॉइस्चर है पर है तो गैस। तो बोले मॉइस्ट वाली क्या कर रही है? एसिडिक प्रॉपर्टी शो कर रही है, फेस तो उसका गैस ही है ना। यानी कि आप बोल रहे हो केवल एक्वस में और हमने प्रूव कर दिया गैस में, आप बोल रहे हो केवल एक्वस में जो H plus देगा, हम तो साबित कर रहे हैं, हमारी NCERT साबित कर रही है कि अगर कोई चीज गैस के फॉर्म में भी H plus ion देगा तो acid माना जाएगा। बात समझ आई? ठीक है। अरे सर मैं भी मजाक कर रहा हूं कि किसी को नींद ना आए। हाँ बढ़िया, फिर चिराग आप और हम मिलके मजा ला देंगे आज तो।
आई बात समझिए, सुनना ध्यान से, सुनो फटाफट। तो क्या हुई चीजें, बात समझ आई? एरेनियस अपनी कही हुई बात में फंस गए। क्या बोली उन्होंने? उन्होंने कहा दी मिला के बत्ती, बोले जो कंपाउंड केवल क्या करे, H प्लस आयन डोनेट करे एक्वस सॉल्यूशन में, वो एसिड। लोगों ने बात पकड़ ली, बोले इस बंदे को हम गलत तो साबित करेंगे। क्या बोल रहा है? एक्वस में H प्लस दे, गैस की बात नहीं कर रहा है ना, हम गैस वाला कंपाउंड ढूंढ के लाएंगे जो H प्लस देगा, और वो ढूंढ के ले आए HCl गैस। बोले ये जो HCl गैस है ना, गैस के फॉर्म में भी H प्लस आयन दे देती है, तो ये एसिड नहीं है क्या? उन्होंने बोला सॉरी यार, गलत बोल दिया था मैंने गलती से। आई बात समझिए। तो अपनी कही हुई खुद की बात में कौन फंस गए? एरेनियस। हाँ, एरेनियस साहब फंस गए। तो एरेनियस से अगर कोई आपसे पूछ ले कि बताओ एरेनियस का ड्रॉबैक क्या था, एरेनियस का ड्रॉबैक क्या था, तो ड्रॉबैक में आप क्या लिख सकते हो? आप ड्रॉबैक में लिख सकते हो कि एरेनियस साहब ये बोलते थे कि जो इनकी थ्योरी है उनके हिसाब से केवल एक्वस सॉल्यूशन पे एप्लीकेबल है, ये ये गैसियस कंपाउंड पे एप्लीकेबल ही नहीं है। तो ये इनकी थ्योरी जो है, इनका जो कंसेप्ट है वो केवल किस पर एप्लीकेबल है? एक्वस पर, वो गैसियस पर एप्लीकेबल ही नहीं है। समस्या हो गई बेचारे हमारे, किसको? एरेनियस साहब को। तो एरेनियस साहब हमारे फंस गए खुद की कही हुई बातों में। तो यहां तक की बात सभी को समझ आई होगी, एरेनियस कंसेप्ट सभी को समझ आ गया। जो H प्लस दे एसिड, जो OH नेगेटिव दे वो बेस, ठीक है। लेकिन गलती क्या कर दी उन्होंने, ये जो बोल दिया, क्या बोल दिया, ओनली एक्वस सॉल्यूशन, ये बात उन्होंने गलत बोल दी, क्योंकि क्या हुआ आगे चल के पता चल गया कि कुछ कंपाउंड ऐसे हैं। हाँ सुन लो एक बार वापस चिराग, एरेनियस ने बोला कि ऐसे कंपाउंड जो क्या करेंगे, केवल और केवल एक्वस सॉल्यूशन में H प्लस आयन देंगे, उनको एसिड माना जाएगा। लेकिन आगे चलकर पता चल गया कि कुछ कंपाउंड क्या होते हैं, गैसियस स्टेट में भी क्या कर देते हैं, H प्लस आयन दे देते हैं, तो वो भी तो एसिड हो सकते हैं। तो अपनी खुद की कही हुई बात में क्या हो गए, वो फंस गए। सभी को ये बात समझ आई कि नहीं? क्योंकि अगर ये बात समझ नहीं आई होगी तो आगे जो बातें करने वाला हूं, धीरे धीरे लेवल बढ़ रहा है, वो और समझ नहीं आएगा। तो फटाक से कमेंट करके एक बार बताया जाए। <clears throat> गला बैठने लग गया, पानी पी लिया जाए एक बार और थोड़ा सा, तो मजा आएगा। हम्म।
चलो। <laughs> चलो ये नॉमेनक्लेचर का सवाल पूछ रहा है, हाँ बता दो, इसको जवाब दे दिया जाए नॉमेनक्लेचर के हिसाब से। केमिस्ट्री अगर आपका फेवरेट सब्जेक्ट है देन आप केमिस्ट्री में रख सकते हो। ए से, ए से बताओ कोई फेवरेट कंपाउंड। <laughs> चलो ए से बताया जाए कंपाउंड किसी को। बच्चा यादव, ये ए से कहा है तो बी से हो गया, बताना तो आपको ए से है। चलो आगे बढ़ते हैं। एल्डिहाइड, हाँ एल्डिहाइड रख सकते हो आप। चलो सुनो ध्यान से, वैसे एक अच्छा नाम सुझाया जा सकता है, लोगन बेरी 746, ए से, ए से अल्कोहल <laughs> नहीं अल्कोहल नहीं, ए से अभिनव सोचा था हमने, अभिनव से अच्छा नाम है अथर्व, अथर्व रख लो। चलो सुनो, हम तो केमिस्ट्री वाले हैं, हमारे साथ आओगे तो ऐसे ही नाम मिलेंगे आपको, एल्डिहाइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड, ये देखो एक से एक नाम, थोड़ा सा यूनिक। चलो समझो, Brønsted Lowry concept क्या समझ रहे हैं हम लोग? Brønsted Lowry concept बहुत ध्यान से समझना क्या होता है। नॉमेनक्लेचर नहीं, अभी acid base प्रॉपर्टी चल रही है, तो बोलो तो हम लोग पीएच चेक करके बताएं। Brønsted Lowry concept समझना ध्यान से, क्या था Brønsted Lowry साहब ने क्या बोला, सुनो फटाफट इसके बारे में। हुआ क्या, एरेनियस साहब गलत साबित हो गए। एरेनियस साहब कहाँ फंस गए? एरेनियस साहब फंस गए जो हमने देखा, क्योंकि वो अपनी खुद की बात कही गई बातों में फंस चुके थे। अब आए नए मार्केट में कुछ नए लोग, <laughs> यंगस्टर, जिनका नाम क्या था, Brønsted Lowry. दो दोस्त थे, ये लाए अपनी नई थ्योरी, बोले कि हम बताएंगे acid क्या होता है और बेस क्या होता है। लोगों ने कहा बताओ, अपनी इच्छा है तो बताओ acid क्या होता है, बेस क्या होता है, लेकिन बताने के बाद बस हमारे प्रश्नों के लिए तैयार रहना, हम भी कुछ सोचेंगे। लोगों ने, इन्होंने कहा ठीक है पहले हमको तो बोलने दो। इन्होंने कहा हमारे हिसाब से जो क्या करे, जो proton डोनेट करेगा जो proton क्या करेगा, डोनेट करेगा, वो कौन? Acid. लोगों ने कहा सुन ली, आगे बोलो। इन्होंने कहा जो proton एक्सेप्ट करेगा वो base. लोगों ने कहा सुन ली, कुछ आगे बोलो। उन्होंने बोला नहीं बोलना, इतना ही बोलना है, हमें इतना ही बोलना है। लोगों ने कहा क्या बोलना चाह रहे हो? बोले सिंपल सी बात तो बोल रहे हैं, जो H प्लस दे दे वो acid, जो H प्लस दे दे वो acid, और जो H प्लस ले ले वो base. लोगों ने बोला एरेनियस क्या अलग बोल रहा था क्या? इन्होंने बोला कि नहीं नहीं, आर्हेनियस यही बोल रहा था, एरेनियस यही बोल रहा था। हम तो ये बोल रहे हैं गैस या लिक्विड कोई बाउंड्री ही नहीं है, चाहे वो एक्वास हो, चाहे वो गैस हो, चाहे वो लिक्विड हो, H प्लस देगा तो acid, H प्लस लेगा तो base. हम base को OH नेगेटिव की टर्म्स में नहीं समझा रहे हैं, हम बोल रहे हैं H प्लस दिया, कोई सी भी फेज हो, फेज देखो ही मत, H प्लस दिया acid, कोई सा भी फेज हो, H प्लस लिया तो base, no barrier regarding phase. आई बात समझिए। तो ये बात किसने बोली? Brønsted Lowry ने। बहुत अच्छी बात बोली, बहुत अच्छी बात बोली। क्या बात बोली सुनना, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, लोगों का काम ही टोकना चिराग, ये बात तो एकदम सही बोली। इन्होंने example दिया, बोले कि जब हमने Brønsted Lowry, हम दोनों दोस्त मिलके एरेनियस साहब के पास गए थे और हमने एरेनियस साहब से पूछा था कि बताओ CO3 2 नेगेटिव क्या है, CO3 2 नेगेटिव क्या है? बोले उन्होंने मना कर दिया। बोले क्या पता, उन्होंने मना कर दिया। बोले हमने उनसे साफ साफ पूछा कि अरे एरेनियस साहब बता दो CO3 2 नेगेटिव acid होगा कि base होगा? उन्होंने कहा मुझे सोचने का थोड़ा समय दो, मैं दो तीन मिनट में आपको सोच के बताता हूं। Brønsted Lowry ने कहा ठीक है साहब समय ले लो। समय दिया गया, इन्होंने सोचा कितने मिनट, तीन मिनट, और आखिरी में जवाब दिया क्या, आई डोंट नो। क्या जवाब दिया? I don't know. आई बात समझ, तो सुनना ध्यान से। तो Brønsted Lowry खुद की अपनी नई थ्योरी लेके आ गए, सुनना ध्यान से। ये क्या हो गया? No data representing what is the meaning of this notification, am I losing the connection? No, okay, almost everything is fine. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सुनो तो क्या हुआ, CO3 2 नेगेटिव को लेके क्वेरी लेके अपनी कौन गए थे? हमारे Brønsted Lowry साहब एरेनियस के पास। बोला गया बताओ, एरेनियस ने मना कर दिया, बोले नहीं नहीं पता मुझे। बोले मेरी थ्योरी इस पे काम नहीं करेगी, मेरी थ्योरी इस पे काम नहीं करेगी। ठीक है, इन्होंने कहा हम बताते हैं, हमने कुछ एक्सपेरिमेंट करा है। फटाक से जाके क्या लेके आ गए, लिटमस पेपर। बोले ये देखो टेस्ट।
Acid लेके आ गए, बोले ये देखो टेस्ट, और इन्होंने बता दिया कि CO3 टू नेगेटिव क्या है, बेस है। इन्होंने क्या बता दिया, CO3 टू नेगेटिव क्या है, बेस है। तो लोगों ने कहा अरे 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 बता तो दिया तुमने बेस है, प्रॉपर्टी एक्सप्लेन कर दी, डिफाइन तो करो। तो बोले इतनी देर पहले क्या करा था, लिखा तो है ऊपर कि जो proton डोनेट करेगा acid, जो proton लेगा वो बेस। बोले इसको डालो पानी में, डालो पानी में क्या बनाएगा, ये ले लेगा टू एच प्लस और टू एच प्लस लेके बना देगा H two C O three. Proton ले रहा है और proton ले रहा है तो इसका मीनिंग बेस जैसा रोल प्ले करेगा, तो ये अपने आप में क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। आई बात समझ? H प्लस को proton ही बोलते हैं ना सर? हाँ प्रियानी, H प्लस को proton ही बोलते हैं। आई बात समझिए, तो सुनना ध्यान से। तो ये थे हमारे Brønsted Lowry साहब, इनके हिसाब से H प्लस दे तो क्या acid, H प्लस ले तो क्या बेस। अब आगे सुनना फटाफट, इसका स्क्रीनशॉट लिया जाए। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, बहुत सारी बातें करना है अबाउट Brønsted Lowry. तो Brønsted Lowry के बारे में कुछ बातें हम आगे करते हैं, सुनना। लोगों ने पूछा क्या, बोले ये तो बताओ हमको, HCl acid है? इन्होंने कहा डेफिनेटली H प्लस दे रहा है, Cl माइनस दे रहा है, ये proton दे दे, जो जो proton दे दे वो acid. लोगों ने कहा H2SO4, बोले H2SO4 भी acid, 2H प्लस दे रहा है, SO4 टू नेगेटिव बना रहा है, बोले एक नंबर। लोगों ने पूछा चलो एक और बात का जवाब दो, HSO4 नेगेटिव क्या, HSO4 नेगेटिव क्या, HSO4 नेगेटिव क्या, acid की बेस। दिमाग की बत्ती जलना चाहिए। पूछा गया बताओ HSO4 नेगेटिव क्या, तो सुनना ध्यान से, इन्होंने बोला, दिमाग वाले थे Brønsted Lowry, घबराए नहीं, दो मिनट रुके बस, दो मिनट बोले रुको बताते हैं क्या है acid की बेस। फटाक से जवाब दे दिया एम्फोटेरिक। क्या जवाब दे दिया, एम्फोटेरिक। कारण क्या, ये proton ले भी सकता है और proton दे भी सकता है। अगर HSO4 से proton निकाल लो, यानी कि इसको कुछ ऐसा कर लो H plus SO4 टू नेगेटिव, तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि ये proton दे रहा है, मतलब इस वाली रिएक्शन में ये रोल प्ले किसका कर रहा है, acid का। लेकिन अगर मैं इसमें से एक proton निकाल दूं तो क्या बन जाएगा ये, सुनना, अभी ये क्या कर रहा है? Proton रिलीज कर रहा है। लेकिन अगर मैं इसको एक proton दे दूं तो क्या बन जाएगा? H two S O four. तो इस वाली रिएक्शन में ये किसका रोल प्ले कर रहा है? बेस का। तो ये एम्फोटेरिक है, acid भी है, बेस भी है, proton दे भी सकता है, proton ले भी सकता है। तो घबराए नहीं, फटाक से जवाब दिया कि ये एम्फोटेरिक है, ना तो acid ना तो बेस, बल्कि दोनों। चलो आगे बढ़ते हैं। चिराग पाटीदार सर, ये लोग लोग इन सिर्फ पूछते हैं कि खुद भी कुछ करते हैं। चिराग वो अपने सरी के लोग हैं, पूछने के लिए भी पहले पता होना चाहिए। हम्म, ठीक है, चलो बातें समझ आई। तो ये थी चीजें। तो कैसी लगी कहानी Brønsted Lowry की? Brønsted Lowry बड़े दिमाग वाले आदमी, क्या लेके आए? बोले कि भाई एरेनियस उलझ रहे हैं ना, तो हम नेम एंड फेम कमाते हैं। बोले हमारे हिसाब से जो proton देगा वो अपने आप में क्या? Acid, जो proton लेगा वो अपने आप में क्या? बेस। तो जो proton देता है वो acid, जो proton लेता है वो बेस। लोग प्रश्न पूछने वाले भी बड़े खतरनाक, क्या ढूंढ के ले आए? H S O four negative. बोले इसको बताओ acid की बेस। घबराए नहीं वो, उन्होंने बोला कोई बात नहीं बताते हैं। बोले ये दोनों, ये एम्फोटेरिक, ये proton लेता भी है proton देता भी है, तो ये ना acid ना बेस बल्कि एम्फोटेरिक। तो हमें ऐसे प्रश्नों के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि लोगों को मजे लेने में मजा आता है। पर ठीक है, जब हम जवाब दे रहे हैं हर बात का जवाब देंगे। आई बात समझ? चलो कोई दिक्कत किसी को यहां तक? ठीक है, तो बताओ Brønsted Lowry concept एक नंबर समझ आया कि नहीं? लोग बड़े खतरनाक, एक और रिएक्शन ले आए ढूंढ के। कौन सी रिएक्शन? सुनना ध्यान से। लोग बोले ये तो ज्यादा तेज चल रहा है Brønsted Lowry, कहीं पर उलझ ही नहीं रहा है। एक चीज और पूछते हैं, देखते हैं ये बता पाता है कि नहीं। Brønsted Lowry ने कहा पूछ पूछ, आज तेरी जो जो इच्छा है सब पूछ। लोगों ने कहा ये क्या, ये रिएक्शन देख के क्या समझ आ रहा है आप दोनों को? N H three plus H C L, N H three plus H C L. बोले यहां पर आपके हिसाब से क्या होगा? Brønsted Lowry जीनियस, उन्होंने बोला हमारे हिसाब से तो देखो भाई, पहले बन जाएगा N H four C L, जो कि रियल में क्या है अपने आप में टूटेगा तो एन एच फोर पॉजिटिव और सी एल निगेटिव होगा। इसमें तो तुमको कोई समस्या नहीं है। लोगों ने कहा नहीं, ये तो एकदम सही बात है, एन एच थ्री और एच सी एल मिलेगा, एन एच फोर सी एल बनेगा, एन एच फोर सी एल से क्या हो जाएगा, N H four positive C L negative हो जाएगा। लोगों ने कहा ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं।
अब आप बताओ हमको यहां पर कौन acid कौन base. तो लोगों ने कहा, जब किससे, Brønsted Lowry से, Brønsted Lowry ने कहा तुम्हारे पास कोई काम है कि नहीं है, थोड़ा भगवान ने दिया है दिमाग तो इसमें गोबर मत भरो, इसका उपयोग भी कर लो। एक ही बार कितनी बार बोलूं, जो H plus देगा acid, जो H plus लेगा वो कौन, base. तो देखो भाई यहाँ पे NH3 के पास तीन हाइड्रोजन थे, यहां जाके चार हो गए हैं, यानी कि इसने proton लिया है, इस कारण ये अपने आप में जो NH3 है यहां पर रोल प्ले करेगा base का। HCl के पास एक H था, अब नहीं बचा है, जो एक लौता H था वो भी उसने दान कर दिया है, पीछे दान करने से नहीं हटा है। तो जो H है अपने आप में, HCl जो है ये अपने आप में क्या है, acid है। और मेरी डेफिनेशन यहां पर गलत साबित नहीं हो रही, बल्कि सौ परसेंट सौ टका सही है। जो मैंने कहा था उन शब्दों पर टिका हूं। जो proton देगा वो acid, जो proton लेगा वो base. वो मेरे शब्द सौ परसेंट सही, बिल्कुल गलत नहीं। तो परेशान मत करो मुझे, घर जाओ रोटी खाओ। हम्म, तो बात समझ आई। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो NH3 base एकदम सही, सभी को समझ आ गया, बढ़िया, एक नंबर, बधाई के पात्र हो सभी लोग, बस ऐसा ही पढ़ते रहो। लेकिन आधे मेंबर गायब हो गए, ये गलत हुआ, आधे लोग गिव अप कर गए। Good morning, good morning Vaibhav और सभी लोग। हमारा मिशन है, इस पे लगे रहो आप लोग। मालूम इस मिशन को मेरे सफल बनाओ थोड़ा सा। मैं एक दिन चाहता हूं थ्री डिजिट में टोटल मेंबर्स जुड़े, हंड्रेड प्लस, देखते हैं कब होता है। चलो चिराग पाटीदार, मैंने एक काम तो किया सर, अच्छा क्या, वेरी गुड मॉर्निंग। सुनो, तो यहां तक मेरे हिसाब से किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। सब ये समझ चुके हैं कि हमारे जो Brønsted Lowry साहब है क्या बोलना चाहते थे। तो Brønsted Lowry ने ये बोला, जो proton देगा वो acid, जो proton लेगा वो base, जो देगा लेगा दोनों काम कर लेगा, वो अपने आप में क्या, वो अपने आप में एम्फोटेरिक। रिएक्शंस के आधार पर भी समझाना हो तो Brønsted Lowry ने कहा बड़ा आसान सा काम है, रिएक्शन के बेसिस पर भी एक्सप्लेन करा जा सकता है, कोई ऐसी कंफ्यूजन वाली कंडीशन नहीं है।
Very good morning Samiksha. ठीक है, तो कोई दिक्कत किसी को Brønsted Lowry में बोला जाए? फिर मैं सोच रहा हूँ फाइनली बारह बज गए हैं और हमारा आज हम चाहें तो क्लास आज की यहाँ पर एंड कर सकते हैं। कल हम Brønsted Lowry को वापस एक बार परेशान करेंगे और Brønsted Lowry को किन कामों में दिक्कत आई उसकी चर्चा करेंगे। सर मैंने आपसे सीख के नींद कम कर दी, बहुत अच्छा काम है ये काम, आपके जीवन के पाँच सात परसेंट तो ऐसे ही बढ़ा देगा, लेकिन ये दो चार दिन के लिए नहीं होना चाहिए, ये आपकी हैबिट का पार्ट बनना चाहिए। छः घंटा पाँच घंटा बहुत, बस इससे ज़्यादा नहीं। हर्ष जाट बोल रहा है एक बजे तक रखते हैं। अंशुल तिवारी बोल रहा है एक बजे। प्रियानी और आदित्य बारोट का कहना है कल करते हैं। वैभव जोसवाल, लुइस भी कल पढ़ लो। लुइस पढ़ने मजा नहीं आएगा ऐसे, लुइस कल पढ़ेंगे। मेरे से तो मरने के बाद भी नहीं होगा, मैं पहले दस घंटे सोता था। नहीं देखो, नींद भी ठीक है अपनी जगह, आप लोग सोते हैं वो ठीक है, लेकिन काम में क्वालिटी और नींद अगर कम करोगे ना, मतलब जैसे मैं जिस दिन ज़्यादा सो लेता हूँ, अगर बाय चांस मैं किसी दिन आठ घंटे सो लिया तो मुझे उठने के बाद इंटरनली ऐसा फील होता है यार कि मैंने आज गलत काम कर लिया, मेरे लाइफ का एक बहुत बड़ा पार्ट मैंने वेस्ट कर दिया। तो थोड़ा सा वो आपकी सोच पर जाता है। कुछ लोगों को वही काम करने के बाद बहुत खुशी का एहसास होता है कि अपना दिन बन गया, मुझे नहीं होता है। तो ऐसा नहीं कि मैं सही आप गलत, या फिर आप सही मैं गलत, depend on person to person. लेकिन हाँ, आपके पास जो भी समय बाकी अवेलेबल है, क्या आप उसको सही तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं? जरूर करें, अगर नहीं कर रहे हैं तो ठीक है। बाकी अब हम कल कंटिन्यू करते हैं। समीक्षा बोल रही पढ़ाओ सर। आ, अभी पढ़ाएंगे नहीं, अब थोड़ा सा क्लास हम एंड करते हैं। थोड़ा सा मैं आज एक दूसरे चैनल के लिए कुछ काम करना है, थोड़ा इसके थंबनेल वगैरह भी टाइम ले लेंगे, और फिर मॉर्निंग में दस बजे वापस क्लास है, तो थोड़ा सा कुछ कर लेते हैं। कल पढ़ेंगे लंबा, अगर आप साथ दोगे तो, आज तो नहीं पर कल हम और लंबा पढ़ेंगे। सर I am back, आप आयो आयुष, और मैं जाने की तैयारी कर रहा हूँ अब, ठीक। चलो अब मिलते हैं कल, सभी को बाय बाय। और अधिकतर लोगों तक ये वीडियोस पहुंचाते रहें। सब्सक्राइबर वाले क्वेश्चन पे काम, सब्सक्राइबर वाले पे आप वर्क करते रहें। समीक्षा का न्यूमेरिकल रह गया है, समीक्षा ये बात तो सही है, पर वो थर्मो का था और लोगों ने थर्मो पढ़ने से मना कर दिया था आज, तो कल ले लेंगे आपका प्रश्न, क्लास में एकदम याद दिला देना।